नमस्कार, मैं संदीप शर्मा और आप देख रहे हैं City Tehelka और खास कार्यक्रम में स्वागत आपका। पंचायती सरकार और City Tehelka की टीम पहुंची है Panipat के परढ़ाणा गांव में, जहां पर वार्ड नंबर 7 से जिला परिषद की जो उम्मीदवार हैं श्रीमती सुदेश आर्य और उनके हस्बैंड और तमाम गांव के लोग, सब लोग डोर टू डोर करते हुए गांव परढ़ाणा में पहुंचे हैं। नामांकन इन्होंने दाखिल कर दिया था, उसके बाद में, अ, तमाम जीत का दावा करते हुए गांव-गांव जाकर के, घर-घर जाकर के, 8-9 गांव हैं इनके वार्ड के अंदर, और ये लोगों से वोट मांगते हुए यहां पर पहुंचे हैं विनती करते हुए। स्वागत आपका City Tehelka पर।
नमस्कार जी, City Tehelka देखने वाले सभी को मेरे नमस्कार, मेरे नमस्ते। और हाँ जी,
आप नामांकन आपने कब भरा और कैसे अब अपना जो है कैंपेन शुरू कर चुके हैं आप, डोर टू डोर जो है लोगों का कैसा समर्थन आपको मिल रहा है?
जी, आज नामांकन आज दाखिल किया है सुबह 11 बजे और 9 के 9 गांव की 36 बिरादरी के आदमी थे, ये कोई एक बिरादरी का काम नहीं था। और हमने आज अपना पर्चा दाखिल करके सीधे परढ़ाणा गांव में आए। सुबह के परढ़ाणा गांव वासियों ने हमारे को बहुत बढ़िया समर्थन दिया। 36 बिरादरी हमारे साथ खड़ी होके सुबह की डोर टू डोर कर रही है जी, हमारे साथ है सुबह की, और हम घूम रहे हैं जी अपना प्रचार करते हुए।
कौन कौन से गांव आते हैं आप?
अ, अपने गांव आते हैं सर, 9 गांव हैं इस वार्ड में, पाथरी, कुराना, छिछड़ाना, अहर, खलीला, परढ़ाणा, सापर, कैत, बिजेवा, ये 9 गांव आते हैं सर जो मेरे वार्ड में आते हैं। और 9 के 9 गांव से आज मेरा नामांकन कराने के लिए आदमी गए हुए थे, 36 बिरादरी के गए हुए थे।
क्या क्या विजन आपका, कौन कौन सी ऐसी प्राथमिकताएं हैं कि जो आप सबसे पहले गांव में लेकर के चल रहे हैं कि मुझे ये, ये दो चार काम सबसे पहले करवाने हैं?
देखिए सर, मेरी लाइन भी ठेकेदारी की है, इंटरलॉकिंग टाइल का प्लांट है मेरा। और वही बात है देसी भाषा में बोला भाई घर की भाई काका लिखने वाला, अगर ये मेरे को परमात्मा की दया से मौका मिलता है तो मैं जिस लेवल से मेरे अंडर में जो काम आते हैं, गली बनवाना, नाले बनवाना, साफ सफाई करवाना, बीपीएल कार्ड, नरेगा भी इसके अंडर में आ गई अब की बारी, कुछ जो जहाँ तक मेरे को आइडिया है, जो इस तरह की, अ, मीडियम लेवल के जो काम होंगे वो बिल्कुल दिन रात करके बढ़िया तरीके से करवाए जाएंगे। और गांव के बीच में ऑफिस है आयर कुराना चौक पे, सभी गांव का सेंटर पड़ता है और वहाँ कोई भी जो भी आएगा, जिस तरीके से भी आएगा, उसकी पूरी मदद की जाएगी, पूरा सहयोग किया जाएगा।
युवाओं के लिए जो आजकल अपना हरियाणा के लोग हैं नशे की उसमें चलते हुए जा रहे हैं, नए बच्चे हैं और हरियाणा का काफी नाम होता है कि भी खिलाड़ी यहाँ से निकल करके आते हैं, उन बच्चों के लिए क्या कुछ?
ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया। मेरी लाइन भी यही है, मैं आर्य समाज विचारधारा का आदमी हूँ जी, गुरुकुल में पढ़ा हूँ और अभी तक इस तरह की मैं लाइन से ही बचा हूँ नशे वगैरह की। लेकिन कोशिश रहेगी भाई, अ, कुराना भी कबड्डी की टीम है, आयर में भी है, लड़के और कुश्तिया की तरफ भी जा रहे हैं, कोच भी आयर की तरफ है, और भी सुविधा करने की कोशिश की जाए भी कुराना में, आयर में, पाथरी में, अगर इस तरह के कोई हमारे लायक मेरे अंडर में इस तरह का कोई सिस्टम या कोई स्कीम आई तो उस पर पूरा जोर से खेलों के ऊपर पूरा ध्यान दिया जाएगा जी, ताकि आने वाली जनरेशन बहुत बढ़िया नशे से बचे।
उम्मीदवार हमारे साथ मौजूद हैं। मैडम, आप बीए कंप्लीट कर चुकी हैं और ऐसे पढ़े लिखे युवा जब सामने आएंगे तो जाहिर सी बात है जो आमजन की, लोगों की जो उम्मीदों पर खरा उतरेंगे, क्योंकि आप शिक्षित, आपको पता है अभी सरकार की क्या क्या जो स्कीम है, कौन कौन सी सुविधाएं हैं वो लोगों के लिए है।
सबसे प्राथमिकता तो है लड़कियों की पढ़ाई को आगे लेकर चलना और उनकी पढ़ाई को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, इस पे लगभग मेरा ध्यान रहेगा।
छोटी छोटी बच्चियों को आजकल दरिंदगी का शिकार बनाया जा रहा है, उन शिक्षित करने के लिए, उन बेटियों को समझाने के लिए क्या कुछ ये भी प्राथमिकता रहेंगी आप?
हाँ जी, ये प्राथमिकता रहेगी जी। ठीक है जी।
आ, ये तो रहे विजन के बाद तक भी आपने ये ये काम सोच रखे हैं। इससे पहले भी आपने कुछ, जब आप धरातल पे आए हैं, कुछ ना कुछ आदमी सोच करके जब आपको ये लगता है भी हाँ लोग मुझे जानने लगे हैं और मैं उनकी उम्मीदों पर खरा उतरेंगे, कुछ ऐसे काम आपने करवाए हों लोगों के?
सर, मैं पिछले दस साल से ward 7 में डोर टू डोर मेहनत कर रहा हूँ और जो मेरे से बने है अभी तक, मैंने पहले भी बहुत सहयोग किया है। कोई भाई खिलाड़ी के मामले में हो, कोई कुश्ती हो, मैंने जहाँ भी जिस हिसाब से जो मेरे लेवल था मैंने उस हिसाब से दान दिया है। कुछ भाई बच्चों को समझाने की कोशिश करी गई है। स्टेडियम में मैं जाता हूँ, नौजवान वाले युवा ये वॉलीबॉल के दो दो वो क्या नाम है, बास्केटबॉल के स्टेडियम है आयर गांव में, ऋषिकुल स्कूल में है और अब आर्यन स्कूल में बन गया। मैं कभी कभी बार बार उनमें जाता रहता हूँ जी, बच्चों को गाइड करता रहता हूँ, भाई मेरे लायक अगर मेरी जरूरत पड़े तो कहीं भी बता देना, मैं तुम्हारे साथ हूँ। और मैं कोशिश भी करता हूँ उनको जिस तरीके की मेरी जो सुविधा देने की कोशिश करता हूँ, मैं हर तरीके से मेरे अपने लेवल से जो मेरा बजट है, मैं पहले भी, इससे पहले भी सर बार बार उनके सहयोग करता रहा हूँ।
एक आजकल उम्मीदवारों के द्वारा घोषणा की जा रही है कि भाई युवाओं को रुझाने के लिए खास तौर पर, क्योंकि इंटरनेट का जमाना है, डिजिटल जमाना है, तो उसके तौर पर उनकी ये मैनिफेस्टो में उनके वादे किए जा रहे हैं कि भाई अगर हमें जनता अपना वोट दे करके बहुमत हासिल करके हमें जिताती है, बनाती है, तो हम वाईफाई गांव के अंदर लगवाएंगे ताकि इंटरनेट से जोड़ सके लोगों के अंदर। दूसरा नंबर एक सीसीटीवी, क्योंकि सुरक्षा का वो है, कभी क्राइम भी कम होगा और इससे हमारी बहन बेटियां भी सुरक्षित रहेंगी। भी तमाम चौक चौराहों पर सीसीटीवी कैमरे लगवाने का काम करेंगे।
सर, अगर ये इसमें जिला पार्षद के अंडर में देखिए, कई बार है ना ज्यादा लंबे चौड़े वादे करना और फिर झूठे हो जाते हैं, वो वो भी अच्छा नहीं लगता। अगर मेरे अंडर मेरे मेरे बजट में इस तरह की बात आई तो जरूर कोशिश की जाएगी भाई। अब एर कुराना चौक एक छोटा कस्बे टाइप में भी आने वाले टाइम में उभरता जा रहा है भाई। अहर से लेके छिचराना तक, उधर कुराना तक सड़क पे लाइटिंग की सुविधा की जाएगी। और जहां भी आपने किया सवाल भाई कैमरे वगैरह की, वाईफाई वगैरह की, अगर मेरे अंडर में मेरे बजट में इस तरीके से, हाँ, जो मेरे जो अगर क्राइटेरिया में इस तरह की कोई बात आती है तो बिल्कुल सबसे पहले इस तरह की बातों पर पूरा ध्यान दिया जाएगा।
क्राइटेरिया में अगर जो आप,
सर।
बहुत बहुत शुक्रिया। कुछ लोग हैं, इनसे जान लेते हैं भाई हाँ, कौन सा गांव है सर आपका?
पुराना गांव है।
पुराने गांव के आपके युवा साथी जो हैं हमारे खड़े हैं और आपकी बे-, बहू लगाइए आप कि भाई पूरे बेटी है, अच्छा पुराने गांव की बेटी है।
बेटी हमारी, हाँ, पुराने की बेटी है। हाँ,
तो अब ऐसे बच्चे निकल करके सामने आ रहे हैं, क्या कुछ कहेंगे, कितना समर्थन और किस तरह का सहयोग आपका गांव वालों का है?
बात ऐसे है जी, लड़के हमने कई बार बना के देख लिए, इनका हमारे समझ में नहीं आया। आगे की बार लड़की को चुन के देखेंगे हमारे इस हल्के में कितना काम करेगी या, या भी लड़कियां की तरह रहेगी, इसलिए हमने इसको चुना है और इसको बढ़ चढ़ के वोट देंगे और जताएंगे, हैं, ये वादा हमारा जी।
महिलाएं और हैं, इनसे बातचीत कर लेते हैं जी। एक बार इस तरफ आ जाइए आप। पहले सिर्फ महिलाओं को ठीक है घर की जिम्मेदारी दे दी जाती थी कि भाई घर का सारा काम उनको संभालना है, खाना बनाना, घर तक ही सीमित रहती है। लेकिन अब महिलाएं भी जो है अब राजनीति के अंदर, जैसा सरकार ने किया कि पचास प्रतिशत आरक्षण दे दिया, राजनीति में आ रही हैं, तो आपको भी, अ, थोड़ा सा महसूस हो रहा है कि हाँ हम लोग भी मर्दों से कम नहीं है।
जी, सबसे पहले तो मेरा सारी जनता को नमस्कार। क्या है, पहले औरतें सिर्फ एक घर के अंदर चूल्हे के अंदर सीमित रहती थी, लेकिन आजकल जो है औरतें दिन प्रतिदिन आगे बढ़ती जा रही हैं। श्रीमती इंदिरा गांधी हमारे देश की प्रधानमंत्री बनी है, ठीक है, उसने देश को संभाला है, पाकिस्तान के बॉर्डरों को संभाला, तो क्या हम औरतें आगे नहीं बढ़ सकते?
राष्ट्रपति भी रही है प्रतिभा पाटिल जी।
प्रतिभा, मिसिज प्रतिभा पाटिल राष्ट्रपति रही है, मिसिज किरण बेदी जो हमारे देश की आईपीएस पहली ऑफिसर थी, तो वो इन औरतों ने देश को संभाला है, तो हम भी अपने हलके के नगर वासियों को संभाल सकते हैं। तो इसके लिए हमने, हम सारे इनका आशीर्वाद चाहिए और सहयोग चाहिए।
आखिरी सवाल ले लेता हूं, अ, आपसे कि भाई अब डोर टू डोर कैंपेन है, कौन से कौन से गांव में कैसे कैसे आप करने जा रहे हैं, कल परसों कई कार्यक्रम?
सर क-, कल का सभी जितने बड़े बुजुर्ग बैठे हैं, अब शाम को उनसे विचार विमर्श करके पता चलेगा, लेकिन हमारी कोशिश रहेगी कल को अहर गांव का हम डोर टू डोर करने का प्रोग्राम है। और जी हमारे को उधर इस साइड की जो बेल्ट है कैत विजयवा सापर परढ़ाणा, इधर से बहुत बढ़िया सहयोग रहा है। कई बार उन गांव का हमने मैडम ने मैंने डोर टू डोर प्रोग्राम कर दिया है और हम उनका बहुत मान सम्मान, अगर परमात्मा ने हमारे को मौका दिया, हम हर बार ये सवाल उठता है कि भाई अहर कुराने का बन जाता है, उधर ही विकास होता है। अब की बारी अगर इस, आपकी अपनी बेटी को आशीर्वाद मिला, अब की बारी उन गांव का उधर भी पूरा पूरा सहयोग रहेगा और पूरा पुराना काम करने का कोशिश करेंगे जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। सभी दर्शकों से अपील इस वीडियो को शेयर करें। जी आप बताइए।
बोलो जैसे बोल दिया करे।
क्या बोला?
हाँ, बताइए बताइए, कौन सा गांव अंकल आपका?
बजेवा है साहब जी।
बजेवा है।
हाँ जी,
क्या कुछ कैसा लग रहा है आपको, कैसा माहौल है, और भी लोग वोट मांगने आते होंगे?
बजेवा का घना बढ़िया माहौल है। बहन जी स्वदेश, स्वदेश की तरफ तीनों चारों गांव बनावेंगे। हाँ जी।
चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। सभी दर्शकों से अपील इस वीडियो को शेयर करें। नमस्कार, फिर से हाजिर होंगे।